Hello students, I welcome you all again at the on the platform of Quick to Learn and our channel 2. तो बच्चों हमने Exercise4B को इनिशिएट किया था, आज उसको हम फिनिश अप करेंगे। जो भी प्रॉब्लम्स हैं आपकी, आप लोगों ने जो भी पूछी हैं प्रॉब्लम्स, उनको हम सॉल्व करने जा रहे हैं। और जिन बच्चों ने इस चैप्टर के प्रीवियस लेक्चर्स को नहीं देखा है और वो आज पहली बार इसको देख रहे हैं, तो वो प्लीज़ पहले हमारे प्रीवियस लेक्चर्स को ज़रूर देखें, सो that कि ये टॉपिक आपको समझ में आए। तो चलिए आपकी सारी प्रॉब्लम्स जितनी भी उनको सॉल्व करने जा रहे हैं। और जिन बच्चों ने एप्लीकेशन भी डाउनलोड नहीं किया वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें ताकि आपको वहाँ सारे बेनिफिट्स मिल पाएँ। ओके, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास बच्चों। आप सबको ये दिखाई दे रहा होगा क्लियरली। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन नंबर सिक्स दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में दे रखा है a plus one upon a का होल स्क्वायर थ्री दिया हुआ है और ए जो है वो नॉट इक्वल टू जीरो है, तो हमें शो करना है a cube plus one upon a cube की वैल्यू जीरो होगी। तो इसको हमें शो करके दिखाना है, प्रूव करना है। तो देखिए किस तरीके से प्रूव करेंगे इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर सबसे पहले देखो गिवन क्वांटिटी क्या है। तो सारे बच्चे देखिए गिवन क्वांटिटी है हमारे पास a plus one upon a का होल स्क्वायर, इसकी वैल्यू हमें थ्री गिवन है क्वेश्चन में। तो हमें मालूम है कि a cube plus one upon a cube की वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए आपको a plus one upon a की वैल्यू पहले चाहिए। तो यहाँ से a plus one upon a की वैल्यू को पहले फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर रूट लगा हुआ है पावर में, इसीलिए राइट साइड में जाके वो स्क्वायर रूट ऑफ थ्री हो जाएगा और जब इसकी वैल्यू निकल के आएगी तो वो आंसर हमारा प्लस माइनस में आएगा। अब हम जो वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है या प्रूव करना है, जो a cube plus one upon a cube का फॉर्मूला एक्स लिखेंगे, जो कि a plus one upon a की फॉर्म में एक्सप्रेस्ड है और आप लोगों को सबको अभी तक याद हो गया होगा। तो a cube plus one upon a cube का फॉर्मूला होता है a plus one upon a whole cube, बीच में माइनस आता है, फिर three times of a into one upon a, three बचेगा और इससे मल्टीप्लाई होकर आगे की value three into a plus one upon a बचती है। तो मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला लिख दिया ताकि आप लोगों को ये याद है, इसलिए मैं इसको डायरेक्ट अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। और हम लोगों ने अलग से इसको डिराइव भी किया था। अब इसके अंदर ये वैल्यू रख देते हैं a plus one upon a की। तो a plus one upon a की जो वैल्यू है इसको इसमें पुट करेंगे तो ये हो जाएगा plus minus root three whole cube minus three times of plus minus root three. अब इसको ध्यान से करना है सारे बच्चों को। हम ऐसा भी कर सकते थे कि फर्स्ट और सेकंड केस बना के कर लेते कि a plus one upon a की वैल्यू रूट थ्री ले लें पहले, उसके बाद a plus one upon a की वैल्यू को माइनस रूट थ्री लेके भी अलग अलग करके सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन आप थोड़े बड़े हो गए हैं तो आप इसको डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं। तो कैसे करना है, प्लस रूट थ्री का क्यूब हो जाएगा प्लस थ्री रूट थ्री, तीन बार मल्टीप्लाई करना है अपने रूट थ्री को, तो थ्री रूट थ्री बन जाएगा। और माइनस रूट थ्री का क्यूब क्या होगा, माइनस थ्री रूट थ्री, इसलिए प्लस माइनस का sign as it is carry हो जाएगा। अब यहाँ ध्यान से देखो, जब ये वाला प्लस का साइन जो बाहर माइनस थ्री है, आप लोगों को मैं हाईलाइटर से शो करके दिखाता हूँ, लेजर पॉइंटर से, ये जो माइनस थ्री है जब ये प्लस से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस आएगा और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। इसका ध्यान रखना है आपने, जो साइन है वो माइनस की वजह से क्या हो जाएंगे, रिवर्स हो जाएंगे।
तो ये माइनस साइन बाहर है, इसकी वजह से साइन हो जाएंगे माइनस प्लस, और ये बन गया थ्री रूट थ्री। जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये जो प्लस का साइन है थ्री रूट थ्री का, अगर मैं इसको कंसीडर करूंगा तो इसके साथ माइनस कंसीडर होगा, और जो माइनस का साइन है उसके साथ प्लस कंसीडर होगा। कहने का मतलब है दोनों क्वांटिटी सेम है और साइन अपोजिट आ रहे हैं, इस कारण से इसका आंसर हो जाएगा जीरो। तो इस तरीके से हमारा जो क्वेश्चन है ये प्रूव होता है। आई होप ये ईजी सा क्वेश्चन है, सबको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ प्रोसीड करते हैं। अब है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर आप देखो हमें गिवन क्या है, तो इसके अंदर गिवन है a plus two b plus c is equal to zero, ये गिवन है, ठीक है ना। इसको मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, this is given quantity for this question. अब हमें प्रूव क्या करना है, टू प्रूव, तो हमें यहाँ पे प्रूव करना है a cube plus eight times of b cube plus c cube is equal to six a b c. तो इसको प्रूव करने के लिए जो गिवन क्वांटिटी है उसको कंसीडर करेंगे। और आप सबको याद होगा कि ऐसा क्वेश्चन मैंने सॉल्व एग्जांपल्स के अंदर कराया भी था, क्योंकि सॉल्व एग्जांपल हमारे जनरली एक्सरसाइज के मैक्सिमम क्वेश्चंस को कवर कर लेते हैं, सारी टाइप्स को। तो आप ध्यान से देखिए बच्चों कि हमें a cube plus eight b cube लेके आना है, तो हम क्या करेंगे, इसमें से सी को राइट साइड में ट्रांसपोज कर लेंगे। तो a plus two b is equal to क्या बन जाएगा, माइनस सी हो जाएगा। सी को उधर ले जाएंगे राइट साइड में तो माइनस का हो जाएगा। तो ये क्वांटिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है हमारी इस क्वेश्चन के लिए, क्योंकि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ये हमें कंडीशन चाहिए। अब हम दोनों तरफ क्यूब करेंगे इस इक्वेशन का, तो ऑन क्यूबिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड्स में क्यूब करने पर ये हो जाएगा a plus two b whole cube is equal to minus c का होल क्यूब। तो इसका होल क्यूब ओपन करेंगे तो ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला लगाएंगे, that is a cube plus b cube, मतलब टू बी का होल क्यूब कितना हो जाएगा, एट बी क्यूब। फिर आएगा plus three a square b, three a square b, तो मैं इसको लिख देता हूँ थ्री ए मतलब फर्स्ट टर्म का स्क्वायर इंटू बी क्या है टू बी, फिर आता है प्लस, इसमें हम ये plus three a square b और plus three a b square हमें नहीं लगाना चाहिए क्योंकि हमें ए प्लस टू बी की वैल्यू दी हुई है। तो इस स्टेप को यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा चेंज करिए और यहाँ पर आप फॉर्मूला लगाइए a cube plus b cube plus three a b, three a b, a कितना है ए और बी कितना है टू बी और फिर ब्रैकेट में होता है ए प्लस बी। इसको आप फॉलो अप करिए, इससे क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाएगा और तरीका भी यही होगा सॉल्व करने का, ठीक है। तो माइनस सी का क्यूब क्या हो जाएगा, माइनस सी क्यूब। अब देखो क्या होगा, ये a cube plus eight b cube plus अब three a into two b है तो ये क्या बन जाएगा six a b bracket a plus two b की वैल्यू देखो ये रही, इसको यहाँ पुट कर दो, क्या है value minus c is equal to minus c cube. इतना समझ में आया सारे बच्चों को?
अब देखो, अब ये जो माइनस सी क्यूब है राइट साइड में, इसको राइट में ट्रांसपोज कर लेंगे। पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, a cube plus eight times of b cube, अब ये बन जाएगा minus six a b c is equal to minus c cube. बस अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना है, इस क्वेश्चन को अरेंज करना है। तो माइनस का सी क्यूब जो है राइट साइड में, ये लेफ्ट में आ जाएगा, प्लस का बन जाएगा। इसको मैं आपको शो कर देता हूँ लेजर पॉइंटर से। देखो ये माइनस सी क्यूब हमारा लेफ्ट में आ जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, और minus six a b c right में जाके पॉजिटिव हो जाएगा। मतलब ये माइनस के दोनों टर्म्स को हमें इंटरचेंज रीअरेंज करना है। तो देखो क्या बन जाएगा, ये, ये हो जाएगा a cube plus eight b cube plus c cube will be equal to six times of a b c. और यही चीज़ आपको यहाँ पे प्रूव करनी थी। तो कोई ईजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से आपको फॉर्मूले को एक्सपेंड करना है और ये जो रिजल्ट, डिजायर्ड रिजल्ट है वो हमारा आ सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब जो क्वेश्चन एट है इसमें प्रॉपर्टी लगानी है, तो आपको पहले तो प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए, उसके बाद इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो जो प्रॉपर्टी इसके अंदर लगने वाली है उसको मैं दोबारा से एक बार लिख देता हूँ राइट साइड में, ये नोट डाल के लिख रहा हूँ। आप लोगों के पास पहले भी ये, अ, हमने डिराइव कर रखी है, फिर भी आप लोग एक बार समझ लो। प्रॉपर्टी ये कहती है कि अगर if a plus b plus c zero हो जाए, मतलब ए और b, a b and c का सम जो है वो जीरो हो जाए, a plus b plus c की वैल्यू जीरो हो जाए, तो यहाँ से डिराइव होता है a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू होती है three times of a b c. ये प्रॉपर्टी हमें इस क्वेश्चन के अंदर अप्लाई करनी है। तो जितने भी पार्ट आप देख रहे हैं इनमें अगर हम ए बी सी मान लें, a cube plus b cube plus c cube, तो a plus b plus c का सम देखो आप जीरो नजर आ रहा है। तो इसमें से मैं एक पार्ट आपको दोबारा से करके दिखा रहा हूँ। थर्टी एट का क्यूब प्लस माइनस ट्वेंटी सिक्स का क्यूब प्लस माइनस ट्वेल्व का क्यूब, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, मान लेंगे let small a is equal to thirty eight, small b is equal to minus twenty six and small c is equal to minus twelve. अब हम क्या करेंगे, चेक करेंगे कि a plus b plus c की वैल्यू क्या होगी। तो ये हो जाएगा thirty eight minus twenty six minus twelve, जो कि सॉल्व करके ज़ीरो आ रहा है। तो यहाँ से क्या पता लगा, this implies that a cube plus b cube plus c cube बराबर होगा थ्री ए बी सी के। मतलब हमें एक्चुअली क्यूब करके सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, प्रॉपर्टी के हेल्प से ये सॉल्व हो जाएगा। तो अब यहाँ पर वैल्यू रख दें अगर हम, तो ए की वैल्यू देखो सारे बच्चे क्या थी, थर्टी एट, तो ये हो जाएगा थर्टी एट का क्यूब प्लस बी की वैल्यू क्या थी, माइनस ट्वेंटी सिक्स, तो माइनस ट्वेंटी सिक्स का क्यूब, और सी की वैल्यू क्या है, माइनस ट्वेल्व, तो माइनस ट्वेल्व का क्यूब। आंसर क्या होगा इसका, three times of A B C. Three times of A की वैल्यू है थर्टी एट, बी की वैल्यू है माइनस ट्वेंटी सिक्स और सी की वैल्यू है माइनस ट्वेल्व। अब आपको राइट साइड को सॉल्व करना है, three into thirty eight into minus twenty six into minus twelve, तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, आंसर तो पॉजिटिव ही आएगा, और इसका आंसर आता है three five five six eight.
इसको मल्टीप्लाई करने के बाद ये आंसर आएगा। तो इस तरीके से आपको ये जितने भी पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये वाले सारे, ये सारे पार्ट्स कर सकते हैं इजीली। मैंने एक पार्ट आपको करके दिखा दिया है, सॉल्व एग्जाम्पल में भी किया था एक पार्ट, तो आई होप सारे बच्चों को समझ में आया होगा। साथ साथ में कमेंट जरूर किया करो, कमेंट आपको बहुत ज़रूरी है करने, जो चीज़ समझ में नहीं आ रही उसको बताइए, और कमेंट करने से हमें थोड़ा सा एनकरेजमेंट मिलता है। और एप्लीकेशन बनाया तुम लोगों के लिए हमने, और आप लोग उसको डाउनलोड कर लिए और उसको यूज़ करिए, and that is absolutely free. Ninth class और नाइन्थ क्लास के जो बच्चे हैं आईसीएसई के, उनको बहुत प्रॉब्लम होती है क्योंकि उनका सिलेबस बहुत वास्ट है, तो हमने पूरी कोशिश की है कि आप लोगों की हेल्प करें। और उस एप्लीकेशन के अंदर आप लोग देखेंगे कि आपको जितने भी हमारे कोर्स कंटेंट है उनके प्रॉपर लेक्चर्स मिलेंगे, आपको सारे सॉल्यूशन मिलेंगे सेलिना के, और भी बुक्स के सॉल्यूशन अगर आपको चाहिए तो आप बता सकते हैं, उनको हम सॉल्व करके डालेंगे और वो आपके लिए बिल्कुल फ्री है। सो, चलो आगे चलते हैं। अब आता है हमारा question number nine. Question number nine के अंदर आप देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है a not equal to zero है और a minus one upon a three दिया हुआ है। A minus one upon a की वैल्यू थ्री दिया, तो हमें निकालना है a square plus one upon a square और a cube minus one upon a cube. तो ये जो नाइन्थ क्वेश्चन है ये बहुत ही कॉमन प्रोमिनेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आ सकता है आपके, बड़ा कॉमन क्वेश्चन है एग्जाम में आने के लिए, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नाइन्थ के सॉल्यूशन को देखते हैं कैसे करना है आपको। तो सबसे पहले देखो आप इसमें गिवन क्वांटिटी क्या है, तो सारे बच्चे देख पा रहे होंगे इसके अंदर गिवन क्वांटिटी है a minus one upon a की वैल्यू, जो कि हमें क्या दी हुई है, थ्री दी हुई है। और हमें फाइंड क्या करना है, तो हमें यहाँ पे दो चीज़ें पता लगानी है टू फाइंड। पहली पार्ट में हमें निकालना है a square plus one upon a square की वैल्यू, और दूसरे पार्ट में आपको फाइंड आउट करनी है a cube minus one upon a cube की वैल्यू। तो ए क्यूब सेकंड पार्ट तो स्ट्रेट हमारा फॉर्मूला है हमारे पास, लेकिन जो हमारा फर्स्ट पार्ट है a square plus one upon a square, इसकी वैल्यू को निकालने के लिए दो मेथड होते हैं। तो मैं यहाँ पे जो सबसे आसान मेथड है उसी को फॉलो अप करूंगा। तो आपको गिवन क्वांटिटी क्या दी हुई है, देखो सारे बच्चे, a minus one upon a की वैल्यू थ्री दी हुई है, a minus one upon a की वैल्यू थ्री दी हुई है। इसकी हेल्प से आपको a square plus one upon a square निकालना है। तो हमें मालूम है कि a square plus one upon a square का रिलेशन क्या हो सकता है a minus one upon a से। तो आप देखेंगे ध्यान से कि अगर इसका होल स्क्वायर कर दें दोनों साइड में तो a square plus one upon a square मिल जाएगा। तो आप इस इक्वेशन का क्या करेंगे, ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड्स में स्क्वायर कर दो, तो ये हो जाएगा a minus one upon a whole square is equal to three का स्क्वायर। और यहाँ पर a माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये हो जाएगा a square plus b square, मतलब वन अपॉन ए का स्क्वायर ए स्क्वायर, फिर वन अपॉन ए का स्क्वायर, फिर आता है minus two times of a b, minus two times of a into one upon a, that is equal to three का स्क्वायर हो गया नाइन। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ए और वन अपॉन ए जो है ये कैंसिल हो जाएंगे दोनों। तो हमारे पास जो टर्म बचेगी वो देखो क्या बच रही है यहाँ पे, इसी के हिसाब से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। तो ये वैल्यू हमें जो यहाँ पर बच रही है, निकल के जो आ रही है वो निकल रही है a square plus one upon a square minus two is equal to nine. तो यहाँ से a square plus one upon a square की वैल्यू हो जाएगी माइनस टू राइट साइड में जाके ऐड हो जाएगा तो हो जाएगा nine plus two and the final answer is eleven. तो a square plus one upon a square की वैल्यू क्या निकल के आ गई, इलेवन आ गई यहाँ पे। तो फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया हमारा। अब सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में हमें क्या फाइंड आउट करना है, a cube minus one upon a cube की वैल्यू। अब इसका हमें, क्योंकि हमें a cube minus one upon a की वैल्यू निकालनी है with the help of a minus one upon a, तो a minus one upon a की वैल्यू दी हुई है, तो a cube minus one upon a cube का फॉर्मूला लगाएंगे, that is a minus one upon a का होल क्यूब, माइनस है तो यहाँ प्लस आएगा, three times of a minus one upon a. ये फॉर्मूला होता है a cube minus one upon a cube का in terms of a minus one upon a. अब इसमें वैल्यू रख देंगे, a minus one upon a की वैल्यू कितनी है, थ्री, तो ये हो गया थ्री का cube plus three times of three, तो थ्री का क्यूब होता है ट्वेंटी सेवन और ये हो जाएगा three into three nine and the final answer is thirty six. तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया और ये बहुत प्रोमिनेंट क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, तो आप लोग ध्यान रखना कि किस तरीके से ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। चलिए अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, that is question number ten. Question number ten बिल्कुल सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान से देखना सारे बच्चे, इसमें सारे पार्ट कवर हो जाएंगे। और इस क्वेश्चन के अंदर देखो, सबसे पहले हम देखते हैं कि गिवन क्या है, तो आप सारे इस क्वेश्चन के अंदर देख पा रहे होंगे जो गिवन क्वांटिटी है वो है a minus one upon a की वैल्यू जो कि फोर दे रखी है। A minus one upon a की वैल्यू फोर गिवन है और हमें फाइंड क्या करना है, तो हमें यहाँ पे पता लगानी है तीन चीज़ें। फर्स्ट पार्ट में आपको निकालना है a square plus one upon a square, जिसको कि हमने पिछले क्वेश्चन में भी निकाला था। सेकेंड पार्ट में आपको निकालना है a to the power four plus one upon a to the power four, ये भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। और थर्ड पार्ट में आपको जो फाइंड आउट करनी है चीज़ वो है a cube minus one upon a cube, जिसको कि हमने पिछले क्वेश्चन में फाइंड आउट किया है। तो आप मान के चलिए कि इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आ सकता है। तो फर्स्ट पार्ट में आप देखो a minus one upon a की वैल्यू फोर गिवन है और आपको क्या निकालना है फर्स्ट पार्ट में, a square plus one upon a square. सारे बच्चे देखो ध्यान से, तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देंगे, ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड्स में इस इक्वेशन का स्क्वायर कर देंगे तो हो जाएगा a minus one upon a का whole square is equal to four का स्क्वायर। अब सारे बच्चे जानते हो कि a minus one upon a का स्क्वायर क्या होगा, a square plus one upon a square minus two, इसको मैं डायरेक्ट लिख दिया माइनस टू, देख लो क्योंकि a into one upon a one हो जाएगा, इज इक्वल टू क्या हो गया सिक्सटीन। अब आप सब जानते हो कि इसको आगे सॉल्व करने के लिए क्या करना है, हमें वैल्यू किसकी निकालनी थी, a square plus one upon a square की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ से पता लगा a square plus one upon a square की वैल्यू हो गई, माइनस टू को उधर ले जाएंगे, sixteen plus two and that is eighteen. तो हमारा a square plus one upon a square का जो आंसर है वो क्या आ रहा है, एटीन आ रहा है। अब हमारा सेकंड पार्ट स्टार्ट होता है। तो सेकंड पार्ट में हमें क्या निकालना है, a four plus one upon a four. अब a four plus one upon a four का answer a minus one upon a से नहीं, a square plus one upon a square से आएगा। मैंने आपको हमेशा बोला है कि अगर एक क्वेश्चन में तीन पार्ट है तो फर्स्ट पार्ट का यूज सेकंड पार्ट या थर्ड पार्ट में हो सकता है। तो यहां पर आप देखो, सिंस लिखेंगे हम, since a square plus one upon a square हमें एटीन मिल चुका है, तो इसका दोबारा से स्क्वायर कर दो, अगेन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, या फिर आप सिंपली लिख सकते हैं स्क्वायरिंग बोथ साइड, क्योंकि एक अलग पार्ट है ये, तो आप सिंपल इस इक्वेशन का स्क्वायर कर दो, तो आप देखो क्या होगा। On squaring both sides, on squaring both sides, ये हो जाएगा a square plus one upon a square का whole square is equal to eighteen का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर का, मतलब इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला एक्सपेंड करना है आपको आपको तो ए स्क्वायर का होल स्क्वायर हो गया a four plus one upon a square का होल स्क्वायर हो गया one upon a four plus two times of a square into one upon a square, तो टू बचेगा। और एटीन का स्क्वायर आप सब जानते हो थ्री ट्वेंटी फोर होता है, एटीन का स्क्वायर थ्री ट्वेंटी फोर होता है, इस टू को उधर जाके माइनस कर देंगे तो ए की power four plus one upon a to the power four की वैल्यू हो जाएगी three twenty four minus two, ये टू जाके वहाँ माइनस हो जाएगा तो आंसर कितना हो जाएगा थ्री ट्वेंटी टू। तो ये हमारा सेकंड पार्ट का आंसर आ जाता है, जिसको कि हमने फर्स्ट पार्ट की हेल्प से सॉल्व किया है। ये जो फर्स्ट पार्ट है इसकी हेल्प से सॉल्व किया, ठीक है। तो आई होप ये सारे बच्चों को समझ में आएगा कि किस तरीके से हम स्क्वायर करके क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। अब आता है third part. Third part easy है बहुत। A cube minus one upon a cube का वैल्यू निकालनी है। आप जानते हो इसका फॉर्मूला होता है a minus one upon a का whole square plus three times of a minus one upon a. ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला है, सीधा सीधा फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो a minus one upon a की वैल्यू देखो क्वेश्चन में क्या दे रखी है, फोर दे रखी है, तो यहाँ रख देंगे फोर का square plus three times of four and that is equal to sixteen plus twelve. इसका आंसर आ जाता है निकल के सिक्सटी फोर, सॉरी क्यूब है यहाँ पे, a a cube minus one upon a cube का जो फॉर्मूला है वो स्क्वायर नहीं क्यूब होता है, ध्यान रखना। ये गलती कर दी हमने यहाँ पे, आप लोग मत करना इस गलती को, जनरली हो जाती है। यहाँ आएगा क्यूब, यहाँ आएगा क्यूब, तो फोर का क्यूब हो गया सिक्सटी फोर प्लस ट्वेल्व, ये ध्यान रखना सारे बच्चे, है ना, मिस्टेक मत करना। तो ये हो जाएगा सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स इसका आंसर होगा, ठीक है। A minus one upon a का whole cube plus three times of a minus one upon a, तो सेवेंटी सिक्स इसका हमारा फाइनल आंसर निकल के आता है। तो ये क्वेश्चन ध्यान रखना, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और इस टाइप के क्वेश्चंस काफ़ी सारे हैं आपकी इस एक्सरसाइज में, तो आप लोग इसको एक बार और ध्यान से कर लेना, है ना, रिवाइज करने के लिए। अब आता है question number eleven. Question number eleven जो है वो बिल्कुल इसी के तरीके का है जैसे अभी हमने क्वेश्चन नंबर टेन किया था, लेकिन प्रूव करने वाला है, तो इसको भी समझ लेते हैं कैसे करना है। देखो सॉल्यूशन देखिए सारे बच्चों।
x plus one upon x की वैल्यू दे रखी है टू, गिवन है ये, ठीक है, ये चीज़ हमें क्वेश्चन में गिवन है। अब हमें प्रूव क्या करना है, टू प्रूव, हमें ये प्रूव करना है कि x square plus one upon x square की जो वैल्यू आएगी that will be equal to x cube plus one upon x cube and that is again equal to x to the power four plus one upon x to the power four. बिल्कुल सेम क्वेश्चन है पिछले क्वेश्चन की तरह, लेकिन इसमें पर्टिकुलर वैल्यू नहीं निकालनी, प्रूव करना है, तो वैल्यू निकाल के ही प्रूव होगा। तो x plus one upon x की वैल्यू टू दे रखी है, तो हम यहाँ पर स्क्वायरिंग कर लेते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। क्यों कर रहे हैं स्क्वायरिंग? ताकि x square plus one upon x square की वैल्यू निकल के आ जाए। तो x plus one upon x का जो होल स्क्वायर होगा that will be equal to two का स्क्वायर बन जाएगा। दोनों तरफ स्क्वायर कर रहे हैं, होल स्क्वायर कर रहे हैं, तो यहाँ पर a प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगेगा लेफ्ट साइड में, तो हो जाएगा x square plus one upon x square plus two times of x into one upon x, तो टू ही बचेगा, that is equal to two का स्क्वायर कितना हो गया फोर। तो यहाँ से x square plus one upon x square की वैल्यू हो गई फोर माइनस टू, क्योंकि ये जो टू है इधर जाके माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ पे टू बचेगा। तो ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन बन गई, इसको मान लेते हैं फर्स्ट इक्वेशन। अब क्या करेंगे, अब आप जो फर्स्ट इक्वेशन है इसका अगेन स्क्वायर करेंगे, ठीक है। नाउ या फिर ऐसा कर सकते हैं कि x cube plus one upon x cube की वैल्यू को निकाल लें हम। तो x cube plus one upon x cube के लिए हम लिखेंगे x plus one upon x का होल क्यूब, स्क्वायर मत कर देना, x plus one upon x का होल क्यूब प्लस है तो माइनस आता है यहाँ पे three times of x plus one upon x. तो ये हो जाएगा x plus one upon x की वैल्यू देखो क्वेश्चन में क्या गिवन है, टू गिवन है, तो ये हो जाएगा टू का cube minus three times of two, जो कि सॉल्व करके क्या निकल के आ रहा है आप सबको नजर आ रहा होगा, this is equal to eight minus six, तो हमें x cube plus one upon x cube की वैल्यू मिल गई टू। ये हमारी बन गई सेकेंड इक्वेशन। अब हम थर्ड इक्वेशन की तरफ चलते हैं। Now we know that x square plus one upon x square की वैल्यू हमने टू निकाली थी फर्स्ट इक्वेशन से, इसकी स्क्वायरिंग कर लेते हैं। ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों तरफ स्क्वायर करने पर ये हो जाएगा x square plus one upon x square का whole square is equal to two का स्क्वायर। तो ये बन जाएगा x square plus one upon x square whole square मतलब ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो जाएगा एक्स की पावर फोर मतलब एक्स स्क्वायर का whole square plus one upon x square का whole square, that is one upon x की power four plus two times of x square into one upon x square. अब x square into one upon x square तो वन ही बचेगा, तो टू ही बचेगा यहाँ पे, मतलब a square plus b square plus two a b में टू बच रहा है क्योंकि वो वन अपॉन एक्स स्क्वायर है। इज इक्वल टू क्या हो गया, टू का स्क्वायर फोर। तो यहाँ से एक्स की power four plus one upon x की पावर फोर की वैल्यू निकल आएगी, जिसमें कि टू आपको दिखाई दे रहा है, फोर के पास जाके माइनस का हो जाएगा तो ये टू बचेगा, और ये बन गई हमारी थर्ड इक्वेशन। सारे बच्चे समझ पा रहे होंगे। अब देखो आप यहाँ से क्या पता लगा, तो हम यहाँ लिख सकते हैं from equation first सेकंड एंड थर्ड, इन तीनों इक्वेशंस को ध्यान से देखो बच्चों, तीनों इक्वेशंस की राइट हैंड साइड क्या है। फर्स्ट इक्वेशन की आर एच एस टू है, सेकंड की आर एच एस टू है और थर्ड की आर एच एस भी टू है। इसका मतलब तीनों की वैल्यू बराबर है, इसका मतलब इन तीनों को बराबर लिख सकते हैं। तो यहाँ से प्रूव होता है x square plus one upon x square will be equal to x cube plus one upon x cube will be equal to x की power four plus one upon x की पावर फोर। इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन प्रूव हो जाता है। तो आई होप ये सारे बच्चों को समझ में आया होगा। और है क्वेश्चन वही सेम, लेकिन आपको प्रोसेस जो है वो फॉलो करेंगे तो आपको ईजी लगेगा ये, इसमें कोई ऐसी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। चलिए बच्चों, अब हम चल कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व थोड़ा सा डिफरेंट है, वैसे तो इतना मुश्किल नहीं है। क्वेश्चन ट्वेल्व के अंदर देखो क्या करना है आपको। क्वेश्चन ट्वेल्व में है two x minus three y की वैल्यू टेन दे रखी है, एक्स इंटू वाई की वैल्यू सिक्सटीन दे रखी है, तो बोल रहे हैं कि आप वैल्यू बताइए eight x cube minus twenty seven y cube. तो इस क्वेश्चन के अंदर जो गिवन क्वांटिटी है उसकी हेल्प से हमें क्या क्या पता लग रहा है वो देख लेते हैं पहले। तो आप देखो क्वेश्चन में गिवन क्या है। क्वेश्चन में गिवन है two x minus three y is equal to ten और दूसरी चीज गिवन है x into y is equal to sixteen. अब हमें फाइंड क्या करना है, तो हमें फाइंड करना है वैल्यू। इसकी वैल्यू पता लगानी है, eight x cube minus twenty seven y cube की वैल्यू को पता लगाना है। तो आप देखिए ध्यान से कि जब हम इसकी वैल्यू को पता लगाने के लिए सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को, तो हमारे पास जो गिवन क्वांटिटीज हैं उनको देखेंगे ध्यान से। तो जो गिवन क्वांटिटी है वो आप ध्यान से देखें तो two x minus three y और एक्स इंटू वाई की वैल्यू है। तो two x minus three y का रिलेशन क्या होगा eight x cube minus twenty seven y cube से? तो हिंट कहाँ से मिलता है, क्यूब से। एक्स क्यूब और वाई क्यूब क्यूब हो रहा है, तो इसका मतलब जो हमारा हमें फाइंड आउट करनी है जो वैल्यू, सारे बच्चे देखो नाउ हमें जो वैल्यू फाइंड आउट करनी है एट एक्स का क्यूब माइनस ट्वेंटी सेवन का ट्वेंटी सेवन वाई क्यूब, इसको थोड़ा सही तरीके से लिखेंगे तो एट एक्स क्यूब को लिख सकते हैं टू एक्स का whole cube minus twenty seven y को लिख सकते हैं थ्री वाई का होल क्यूब। अब हम यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे a cube minus b cube का। तो इस फॉर्मूले को मैं राइट साइड में लिख देता हूँ क्योंकि आप लोग को जनरली ये फॉर्मूले में गलती होने के चांस रहते हैं, तो इसको हमेशा याद रखो। तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, a cube minus b cube का फॉर्मूला क्या होता है, ए माइनस बी का होल क्यूब, माइनस है बीच में तो प्लस आता है, three times of three a b, three times of a b होगा पहले, थ्री ए बी और उसके बाद आएगा ए माइनस बी। ये फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है यहाँ पर इस जगह पर। A cube minus b cube का फॉर्मूला लगाना है आपको, ए माइनस बी का whole cube plus three times of a b और ए माइनस बी। तो इस फॉर्मूले को हम यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। तो देखिए क्या होगा, ये हो जाएगा two x minus three y whole cube plus three times of a क्या है टू एक्स और बी है थ्री वाई और फिर है a minus b that is two x minus three y. अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा two x minus three y का होल क्यूब, तो एज इट इज लिखेंगे क्योंकि इसकी वैल्यू हमें पता है। इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे, ये जो तीन टर्म्स हैं, तो क्या होगा इन तीनों को मल्टीप्लाई करके three into two six into three eighteen x y, और फिर ब्रैकेट में क्या लिखा है two x minus three y. अब इसकी वैल्यूज पुट करेंगे तो सारे बच्चे देखो two x minus three y की वैल्यू हमें गिवन है, देखो मैं इसको एनक्लोज कर रहा हूँ बॉक्स के अंदर, two x minus three y की वैल्यू रख दो टेन, तो ये हो जाएगा टेन का cube plus eighteen times of x y की वैल्यू देखो सिक्सटीन दी हुई है, तो यहाँ पे रख देंगे इंटू सिक्सटीन और ब्रैकेट में two x minus three y की वैल्यू टेन दी हुई है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा वन थाउजेंड, सारे बच्चे देखो ध्यान से, one thousand plus eighteen into sixteen into ten, ये आएगा टू एट एट जीरो, और इन दोनों को ऐड करके जो आंसर आ रहा है वो हो गया थ्री एट एट जीरो। तो ये वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी थी इस क्वेश्चन में, तो इतना मुश्किल नहीं है क्वेश्चन, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है ये। चलिए बच्चों अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आप लोग देख रहे हैं कि इसके अंदर लिखा है एक्सपेंड, ऐसा मैंने आपको पहले एग्जाम्पल भी कराया हुआ है, तो हम एक पार्ट करके देखेंगे, दोनों पार्ट लगभग एक जैसे हैं, तो मैं इसका फर्स्ट पार्ट सॉल्व करके दिखा रहा हूँ आपको। हमें एक्सपेंड करना है, मतलब सॉल्व करना है इसको, लेकिन सॉल्व ऐसे नहीं करना कि जैसे नॉर्मली हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। इसमें कोशिश करनी है प्रॉपर्टी अप्लाई करके क्वेश्चन सॉल्व हो। जैसे जैसे हम बड़े होंगे, जैसे जैसे आगे बड़े होंगे आप लोग, तो आपको प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करके क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए, जिससे कि वो कम स्टेप में हो जाए। प्रॉपर्टीज़ क्यों बनी है? ताकि क्वेश्चन ईजिली सॉल्व हो जाए और कम स्टेप में सॉल्व हो। आप कभी भी हेफाजेड मैनर में किसी क्वेश्चन को सॉल्व ना करें। जिस बच्चे का भी मैथ्स एक स्ट्रॉन्ग पार्ट होगा या इंटरेस्टिंग लगता होगा उसको, क्यों इसलिए लगता होगा क्योंकि वो प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करना जानता है, फॉर्मुलेज को यूज़ करना जानते हैं। जो जिन बच्चों को मैथ्स हार्ड लगती है वो लोग फॉर्मुलेज याद करो, फॉर्मुले लिख के लगाओ, फॉर्मुलेज की कॉपी बनाओ। जब तक आपको फॉर्मुलेज याद नहीं होंगे तब तक आप उनको अप्लाई नहीं कर पाएंगे, और जब आपको फॉर्मुले याद हो जाएंगे फिर एप्लीकेशन पार्ट की प्रैक्टिस करनी होती है, और जितना हम मेहनत करेंगे उतना आपको रिजल्ट मिलेगा उसका। हर सब्जेक्ट में यह है, ठीक है। चलिए देखिए फर्स्ट पार्ट क्या है, three x plus five y plus two z को मल्टीप्लाई करना है, ये एक ब्रैकेट में टर्म, और three x minus five y plus two z. तो हमें करना क्या है, हम अगर ध्यान से देखें इसको, इसको बड़े ध्यान से देखना है आपने, तो आप देखिए कि यहाँ पर जो थ्री एक्स है उसका साइन पॉजिटिव है, यहाँ पर भी पॉजिटिव है, फाइव वाई का साइन डिफरेंट है, प्लस माइनस है, लेकिन टू जेड का साइन देखो यहाँ पे पॉजिटिव है। तो ये दोनों टर्म हमारी एक जैसी हैं। तो कहने का मतलब है नेक्स्ट लाइन में हम three x plus two z को साथ में लिख लेंगे और फाइव वाई को पीछे लिख देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर three x plus two z को साथ में लिख लेंगे और माइनस फाइव वाई को पीछे लिख देंगे। ऐसा करने से क्या हुआ कि ये टर्म हमारी एक मानी जा, मान, मान सकते हैं हम इसको, क्योंकि three x plus two z और three x plus two z same हो गई, तो इसको हम ए बोल सकते हैं। ये हमारा पूरा क्या बन गया ए, और फाइव वाई को बी बोल सकते हैं। तो क्या बन गया ये, इसको अगर हम ए बोलें और यहाँ बीच में प्लस है और ये बी हो गया, तो यहाँ पर ए माइनस बी हो गया अपने आप। देखो तो a plus b into a minus b का एक्सपेंशन लग रहा है यहाँ पे।
जो कि फॉर्मूला पढ़ा है हमने, है ना, a plus b into a minus b. तो a plus b into a minus b के फॉर्मूले को इसमें अप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा three x plus two z का होल स्क्वायर मतलब a square minus b square मतलब फाइव वाई का होल स्क्वायर। हमने यहाँ पे जो फॉर्मूला लगाया है वो लगाया है, सारे बच्चे ध्यान दो, यहाँ हम जो फॉर्मूला यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं a square minus b square, that is a plus b into a minus b. लेकिन हमने इसको लगाया किस तरीके से, हमने इसको राइट से लेफ्ट की तरफ लगाया है। A plus b into a minus b का formula a square minus b square लगाया है। अब आप three x plus two z का होल स्क्वायर इजीली खोल सकते हैं क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला एक्सपेंशन होगा ये, तो हो जाएगा ए स्क्वायर मतलब नाइन एक्स स्क्वायर, सारे बच्चे जानते हो ना, a square plus b square two z का whole square four z square plus two times of a b, two into three x into two z, तो two into three x six x into two z कितना हो गया, ट्वेल्व एक्स जेड हो गया। ये बड़े ध्यान से आपको एक्सपेंशन करना है, इसमें गलती नहीं करना कोई भी बच्चा। माइनस फाइव वाई का होल स्क्वायर हो गया twenty five y square. Answer ये आ चुका है, लेकिन आप लोग ना हमेशा आंसर को एक डिक्रीजिंग ऑर्डर में एक सीक्वेंस में लिखना चाहिए। तो पहले सारी स्क्वायर वाली टर्म लिखो, nine x square plus four z square minus twenty five y square, मतलब ये स्क्वायर वाली टर्म पहले आ गई और प्लस ट्वेल्व एक्स जेड को बाद में लिखा हो, तो ये हमारा आंसर आ गया। पहले वाला आंसर भी ठीक था, ऐसे ऐसे लिखना चाहिए। तो आई होप ये सारे बच्चों को समझ में आएगा ये क्वेश्चन जो हमने सॉल्व किया है, इसमें ऐसा कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को। और ये एक पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन दिए हुए एक्सरसाइज में, तो आपको आने चाहिए। चलिए बच्चों, अब आता है क्वेश्चन नंबर 14। अब ये वर्ड प्रॉब्लम है, लैंग्वेज प्रॉब्लम है। The sum of two numbers is 9 and their product is 20, find the sum of their squares and cubes. तो जो भी क्वेश्चन में लैंग्वेज में लिखा हुआ है इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे मैथमेटिकल फॉर्म में। तो इसमें दिया हुआ है the sum of two numbers is 9, तो हम मान लेते हैं let the two numbers be x and y. हम अपने नंबर एक्स और वाई मान लेते हैं। Now according to the question, according to the problem बोल सकते हैं, according to the problem the sum of two number is 9 means x plus y की वैल्यू 9 दे रखी है and their product means x into y दे रखा है 20। क्वेश्चन में गिवन है ये चीज। Now what we have to find, अब हम ये लिख रहे थे यहाँ पे टू फाइंड, ऊपर मैंने गिवन क्वांटिटी लिखी थी। अब फाइंड क्या करना है, first part the sum of their squares मतलब x square plus y square की वैल्यू पता लगानी है, और दूसरे पार्ट में आपको बोल रहे हैं सम ऑफ देयर क्यूब्स मतलब x cube plus y cube की वैल्यू निकालनी है। तो सेम क्वेश्चन हो गया जैसे अभी तक करके आ रहे थे हम, बिल्कुल हमने जो हमारी वर्ड प्रॉब्लम है उसको मैथमेटिकली कन्वर्ट कर लिया। सारे बच्चे देखो ध्यान से। तो क्या करना है आपको, फर्स्ट पार्ट में x प्लस वाई की वैल्यू हमें 9 दे रखी है और आपको x square plus y square की वैल्यू निकालनी है। तो कुछ नहीं करना है, होल स्क्वायर ओपन कर दो सीधा, दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दो on स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो तो ये हो जाएगा x square plus y square plus two x y is equal to nine. अब आपको x square plus y square की वैल्यू निकालनी है, two times of x y की वैल्यू दे रखी है ट्वेंटी, देखो बच्चों क्वेश्चन के अंदर तो नाइन हो गया, इज इक्वल टू नाइन हो गया, तो हो जाएगा x square plus y square is equal to twenty nine minus twenty into two हो गया कितना, फोर्टी। सारे बच्चे देखो ध्यान से, सारे बच्चे नाइन का स्क्वायर होगा, यहाँ पे हमने स्क्वायरिंग की है ना, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो नाइन का स्क्वायर नहीं किया यहाँ पे, नाइन का स्क्वायर आएगा तो नाइन का स्क्वायर जो है वो एट्टी वन हो जाएगा। इसमें गलती नहीं करना, ये गलती हो रही है, इसको एट्टी वन लिखना है आपने, अब हो जाएगा ठीक। तो हो जाएगा एट्टी वन माइनस फोर्टी, तो कितना आंसर हो गया फोर्टी वन। तो x square plus y square की वैल्यू क्या आएगी, फोर्टी वन आएगी, है ना। जब स्क्वायरिंग करते हैं तो दोनों तरफ स्क्वायर लगाना है, इसकी गलती नहीं करना। चलो अब सेकंड पार्ट सॉल्व करते हैं। सेकंड पार्ट में आपको निकालना है x cube plus y cube की वैल्यू। तो हम तो जानते हैं इसका फॉर्मूला क्या होता है, एक्स प्लस वाई का होल क्यूब, फिर आता है minus three times of x y और फिर आएगा एक्स प्लस वाई। तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू दे रखी है नाइन, नाइन का cube minus three times of x y की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी और एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी है नाइन। इसको सॉल्व कर लो तो नाइन का क्यूब आप सारे बच्चे जानते हो सेवन ट्वेंटी नाइन होता है, minus three into twenty into nine अगर सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी सेवन इंटू ये फाइव फोर्टी हो जाएगा, है ना। और जब इसको सेवन ट्वेंटी नाइन में से माइनस करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा वन एटी नाइन। तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। जो वर्ड प्रॉब्लम थी उसको मैथमेटिकली कन्वर्ट करो और फिर उसके बाद क्या करो, अपने मेथड को अप्लाई कर दो। तो आई होप ये सबको समझ में आएगा किस तरीके से करना है। चलिए बच्चों अब आता है question number fifteen. Two positive numbers x and y are such that x is greater than y. If the difference of these numbers is five and their product is twenty four. पहले इसी बात को मैथमेटिकली कन्वर्ट कर लेते हैं। तो जब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे दोनों नंबर पहले से गिवन है, तो मैं सीधी गिवन क्वांटिटी डायरेक्ट लिखूंगा इस क्वेश्चन के अंदर। तो वो बोल रहा है कि the difference of these number, मतलब बड़े में से छोटा नंबर माइनस करेंगे तो बड़ा नंबर एक्स दे रखा है, तो हमें गिवन है कि एक्स वाई से बड़ा है, तो इस कारण से आपको डिफरेंस जो है वो एक्स माइनस वाई लिखना पड़ेगा और वो फाइव दे रखा है। And their product that is x into y is given as twenty four. अब फाइंड क्या करना है, देखो सारे बच्चे, टू फाइंड क्या निकालना है इसमें। फर्स्ट पार्ट में बोल रहे हैं the sum of these numbers x plus y की वैल्यू निकालनी है। सेकंड पार्ट में बोल रहे हैं डिफरेंस ऑफ देयर क्यूब्स, मतलब x cube minus y cube निकालना है। थर्ड पार्ट में आपको पूछा जा रहा है the sum of their cubes, मतलब x cube plus y cube की वैल्यू निकालनी है। तो जो हमारे बाकी के दो पार्ट हैं वो तो बड़ा आसान है। फर्स्ट पार्ट को ध्यान से करना है आपने। तो सॉल्यूशन के अंदर क्या करेंगे, फर्स्ट पार्ट के लिए हम लिखेंगे वी नो दैट। अब देखो क्या पता है हमें, हमें गिवन क्वांटिटी है एक्स माइनस वाई और हमें फाइंड आउट करनी है वैल्यू एक्स प्लस वाई की। तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई का स्क्वायर का, तो वो लगा देंगे हम एक्स प्लस वाई का whole square आप सबको याद होगा x प्लस वाई का whole square minus x minus y का होल स्क्वायर बराबर होता था फोर एक्स वाई के। अगर हम x प्लस वाई का होल स्क्वायर ओपन कर लें, x माइनस वाई का होल स्क्वायर ओपन कर लें और माइनस करेंगे तो फोर एक्स वाई आएगा। अब देखो x प्लस वाई की तो वैल्यू निकालनी है, तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर तो एज इट इज रहेगा, माइनस एक्स माइनस वाई की वैल्यू फाइव दे रखी है तो ये फाइव का स्क्वायर हो गया, is equal to four times of x y की वैल्यू दे रखी है ट्वेंटी फोर। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो तो x प्लस वाई का whole square minus twenty five is equal to four into twenty four को सॉल्व करेंगे आप तो ये हो जाएगा, सारे बच्चे देखो ध्यान से, सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा नाइन्टी सिक्स, ठीक है, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। अब ट्वेंटी फाइव को राइट साइड में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा x प्लस वाई का whole square is equal to twenty five right side में प्लस का हो जाएगा and that will become ninety six plus twenty five. इसको ऐड कर लो तो देखो राइट साइड में मैं सॉल्व करके दिखा रहा हूँ। नाउ x प्लस वाई का whole square is equal to ninety six plus twenty five is one twenty one, one twenty one. अब हमें x प्लस वाई की वैल्यू निकालनी थी, that will be square root of one twenty one. अब स्क्वायर रूट ऑफ वन ट्वेंटी वन आपको मालूम है प्लस माइनस इलेवन आएगा, लेकिन सिंस क्या गिवन है क्वेश्चन में, दोबारा से शो करके दिखा रहा हूँ हाईलाइटर से, two positive numbers x and y positive हैं, और जब x एंड वाई पॉजिटिव है तो उनका सम कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। Since x and y are positive then x plus y should be positive. X plus y की वैल्यू भी कैसी होगी, पॉजिटिव होगी। इसीलिए इस क्वेश्चन में माइनस इलेवन को आपको निग्लेक्ट करना पड़ेगा और x प्लस वाई की वैल्यू हो जाएगी इलेवन। ये हमारा पहले पार्ट का आंसर आ गया। X प्लस वाई की वैल्यू जो मिलेगी आपको इलेवन होगी क्योंकि वो x और y दोनों पॉजिटिव हैं। अब आता है सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट आसान है, x cube minus y cube का फॉर्मूला लगाएंगे, that is x minus y whole cube plus three x y into x minus y. इसमें x माइनस वाई की वैल्यू गिवन है क्वेश्चन में, तो हो जाएगा फाइव का cube plus three times of x y की वैल्यू ट्वेंटी फोर गिवन है और x माइनस वाई की वैल्यू फाइव रख दो और इसको सिंप्लीफाई कर लो। तो जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा, सारे बच्चे सॉल्व कर सकते हैं ना, तो ये हो जाएगा four eighty five. Third part, third part जो है उसके अंदर क्या पूछा गया है, x cube plus y cube की वैल्यू। अब x cube plus y cube का फॉर्मूला क्या होगा, x प्लस वाई का होल क्यूब। अब देखो यहाँ प्लस है ना तो बीच में माइनस आएगा, प्लस है तो माइनस आता है ना, तो ये ध्यान रखना, यहाँ माइनस आएगा, मैंने प्लस लगाया ना, माइनस लिखना है, फॉर्मूलेज के एप्लीकेशन को बिल्कुल ठीक लगाना है। तो यहाँ माइनस आएगा थ्री एक्स वाई और यहाँ आएगा एक्स प्लस वाई, ठीक है ना। तो इसको सॉल्व कर लो, एक्स प्लस वाई का होल क्यूब, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू हमने किस में निकाली, फर्स्ट पार्ट में निकाली, इसलिए मैंने बोला कि थर्ड पार्ट और सेकंड पार्ट में फर्स्ट पार्ट यूज हो जाता है। तो आप देखो यहाँ पर एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी थी, इलेवन थी, तो यहाँ आएगा इलेवन का cube minus three times of x y की वैल्यू ट्वेंटी फोर ही उठाएंगे जो कि हमें यहाँ दी हुई है, और एक्स प्लस वाई की वैल्यू हमें यहाँ दी हुई है इलेवन, ये हमने यहाँ से रख दी। अब इसको सॉल्व करेंगे तो इलेवन का क्यूब आप सब जानते हो वन थ्री थ्री वन होता है, One three three one minus three into twenty four into eleven करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन नाइन्टी टू और इसको माइनस करने से आंसर मिलेगा फाइव थर्टी नाइन। तो इसका आंसर हमारा फाइव थर्टी नाइन फाइनली निकल के आता है। तो इस क्वेश्चन के अंदर इतना कोई डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन फिर भी वर्ड प्रॉब्लम से उसको कन्वर्ट करना है और उसके बाद इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो ये क्वेश्चन भी आप लोग एक बार अपने आप खुद करके देखेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि दोबारा किस तरीके से करना है इसको। चलो बच्चों, अब देखते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, आपका लास्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन क्वेश्चन। इसमें लिखा है if four x square plus y square की वैल्यू ए दे रखी है and x y is equal to b दिया हुआ है, तो find the value of two x plus y. Two x plus y की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो इस क्वेश्चन में देखो आप गिवन क्वांटिटी क्या है सबसे पहले। तो इस क्वेश्चन में हमें गिवन है four x square plus y square की वैल्यू ए दे रखी है and x into y b दे रखा है, और हमें फाइंड क्या करना है, तो हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है टू एक्स प्लस वाई की वैल्यू को। तो हम कैसे करेंगे सॉल्व इसको, तो आप देखो टू एक्स प्लस वाई का जो वैल्यू निकालनी है आपको, उसका स्क्वायर अगर हम करें now two x plus y का होल स्क्वायर अगर हम सॉल्व करें तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर एक्सपेंड होगा और ये हो जाएगा टू एक्स का स्क्वायर हो जाएगा four x square plus y का स्क्वायर हो गया y square plus two times of two x into y, that is four x y. अब ध्यान से देखो आप लोग, four x square plus y square की वैल्यू हमें गिवन है plus four times of x y की वैल्यू भी गिवन है। इन वैल्यूज को पुट कर देंगे, ये जो वैल्यूज हैं दोनों इनको यहाँ पर पुट करेंगे तो four x square plus y square की वैल्यू ए है plus four times of x y की वैल्यू बी है। ये वैल्यूज हमने यहाँ पे रखी हैं तो ये बी आ गई। तो ये किसके बराबर दिया हुआ था, टू एक्स प्लस वाई के होल स्क्वायर के बराबर दिया हुआ है। तो हमें वैल्यू किसकी निकालनी है क्वेश्चन में, टू एक्स प्लस वाई की वैल्यू निकालनी है। तो हो जाएगी square root of a plus four b. तो जब हम इसका स्क्वायर रूट सॉल्व करेंगे तो नेचुरल सी बात है प्लस माइनस आगे आएगा, तो ये इसका फाइनल आंसर हो जाता है। तो इस तरीके से हमने ये जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व किया। आई होप ये सारे बच्चों को समझ में आया होगा और ध्यान से आप सारे क्वेश्चन को दोबारा से प्रैक्टिस करें और जो भी प्रॉब्लम आए आप दोबारा से हमसे पूछ सकते हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने अपनी जो Exercise4B है इसको कंप्लीट किया है। तो आई होप ये सारे बच्चों को समझ में आए होंगे किस तरीके से हमने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। और जितने भी बच्चे नए हैं जो कि इसको पहली बार देख रहे हैं वो अपने पुराने लेक्चर्स को ज़रूर देखें। हमारा जो ऐप है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसको इंस्टॉल करके आप लोग फ्री अपने कोर्स को परस्यू कर सकते हैं, जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो सारे सब्जेक्ट्स को केटर करने की कोशिश की जा रही है। और वहाँ पे आपकी टेक्स्ट बुक के सॉल्यूशन भी अवेलेबल हैं और टाइम टू टाइम हम अपने टेस्ट भी कंडक्ट कर सकते हैं आप लोगों के। वहाँ पर हम लाइव क्लासेस के अंदर आप लोगों की सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। तो लाइव क्लासेस आप लोग सारे बच्चे जरूर देखें, जो एप्लीकेशन के अंदर हैं वो भी जरूर नोटिफिकेशन को देखें, ताकि हम लाइव क्लास में आपके साथ आके जो भी प्रॉब्लम्स हैं आपकी वो डिस्कस कर सकें। So that's all for this lecture, thank you very much.